हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Raj Comics में कोबी और भेड़िया का कॉमिक विशेषांक दो Do Haath। इसके पहले की जितनी भी भेड़िया की कॉमिक्स है सब आपको उसकी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। जब एक फ़र्ज़ की राह पर हो दूसरा उसके विपरीत, जब एक कर्तव्य कर रहा हो दूसरा अड़ा रहे, अड़ा रहा हो रोड़े, एक कानून कायम करने पर तुला हो दूसरा उसे तोड़ने पर वो आमादा, तो हर कदम पर होता है टकराव और होते हैं दो Do Haath। संजय गुप्ता की पेशकश। और जब ऐसा होता है तो जानवर सहम जाते हैं, खामोश हो जाता है जंगल, क्योंकि यह टकराव साधारण नहीं होता। मैंने जेन की बातों में आकर तुझे बहुत छूट दे दी है कोबी, और तू उस छूट का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहा है। था उह, जंगल में तेरी मर्जी नहीं चलेगी। ये जंगल कोबी का नहीं, भेड़िया का है। आज ये बात मैं तुझे अपने हर घूसे के साथ समझा दूंगा। भेड़िया के उस शक्तिशाली घूसे से कोबी कांटों पर जा गिरा। भेड़िया का क्रोध चरम पर था। ओह, आज के बाद तूने जंगल का कोई भी नियम भंग किया तो भेड़िया इन कांटों से भी ज़्यादा नुकीला कांटा बनकर तेरे शरीर को छलनी कर देगा, तेरे टुकड़े टुकड़े कर देगा भेड़िया। था उफ, जंगल में रहना है तो भेड़िया के कायदे कानून सीख। ठाक। भेड़िया के हर बार और प्रहार पर कोबी के मुंह से आज सिर्फ चीखें और कराहें निकल रही थी। आज कहाँ चला गया था उसका सारा जंगलीपन, उसकी वहशियत, उसकी खूंखारता, फाड़ खाने का जिगरा, और ये क्या? ठहरो भेड़िया, मैंने कब कहा कि ये जंगल मेरा है? हाँ भेड़िया, ये जंगल तुम्हारा ही है। मैंने तो सिर्फ मैं तो सिर्फ एक मेहमान हूँ। कुछ दिन यहाँ रहूँगा, घूमूंगा फिरूंगा, चला जाऊँगा। तुम्हें मुझसे लड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो नियम तुमने बनाए जंगल में वही कायम रहेंगे। हाथ बढ़ाओ भेड़िया, अब कोबी तुमसे कभी नहीं करेगा दो Do Haath। क्या सच? क्या सच कोबी? क्या तुम वाकई सच कह रहे हो? नहीं, मुझे यकीन नहीं होता। ये सच नहीं, ये सपना है। हाँ उठो जेन, तुम सचमुच कोई सपना देख रही हो। हाँ, हड़बड़ा कर उठी जेन, और वास्तविकता का एहसास होते ही उसका चेहरा बुझता चला गया। आह भेड़िया, काश ये सपना नहीं हकीकत होती। काश तुम और कोबी झगड़ा छोड़कर आपस में सच में गले मिलते। वो पल मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा दिन होगा। शेर भूखा रहने पर भी घास नहीं खाता। कोबी से ऐसी शराफत की उम्मीद छोड़ दो। पुरुष होने के कारण शायद भेड़िया और कोबी का गुस्सा अपने अपने स्वभाव के कारण जायज़ था, लेकिन जेन की नज़रों में वो दोनों एक थे। उसके दिल को चीर कर देखे तो कोबी और भेड़िया समान रूप से वहाँ नजर आएंगे। भेड़िया हर पल उसकी आंखों के सामने रहता था, इसलिए उसकी ओर से वो निश्चिंत थी। उसे फिक्र रहती थी कोबी की, जो सनकी था, पागल था, हिंसक था, जिसका ना कोई घर था ना बाहर। सपने में उसका बदला हुआ रूप देखा तो उसकी याद में बेचैन जेन अपने कदमों को कोबी की तलाश में आगे बढ़ने से ना रोक पाई थी। शांत सभ्य कोबी, काश ये हो सकता। उसके मिलने की संभावित जगहों पर उसे खोजती फिर रही थी जेन। आह कोबी, तुम कहाँ हो, कैसे हो? कोबी उसे जल्दी मिल गया। कोबी!
जेन को देखकर खिल उठा था कोबी का भी चेहरा। जेन ने, जेन के दिल से ही तो जुड़ी थी उसके दिल की भी धड़कनें, लेकिन कोबी का अक्खड़ पुरुष मिजाज ये बात क्यों ज़ाहिर होने देता? तुम क्या सोच रही थी जेन, कि मैं तुम्हें याद करके यहाँ बैठा तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ? ना तो मैं तुम्हें याद कर रहा था, ना तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था। ये देखो, मैं तो पानी में पूंछ डाले केकड़े पकड़ रहा था। छी कोबी, दूर करो इन्हें। हाँ हाँ, इनसे क्या डरती हो? इन्हें तो मैं रोज़ भून कर खाता हूँ। छी, इन्हें फेंक दो कोबी। मेहनत से पकड़ा है, इन्हें मैं फेंक तो नहीं सकता। हाँ, तुम चाहो तो तुम्हें दे सकता हूँ। जेन, लो, एक तो लो। कोबी प्लीज़ दूर रखो इसे, ये मुझे काट लेगा। कोबी की बच्चों जैसी हँसी और उसकी शैतानी का आनंद ले रही थी जेन, मगर दूसरे ही पल कोबी के चेहरे से हँसी गायब हो गई। जो तुम्हें काटे उसे मैं पीस कर रख दूंगा। फचाक! उफ कोबी नहीं। पर घबराओ नहीं, मैं तुम्हें भूखी नहीं जाने दूंगा। तुम यहीं ठहरना, जाना नहीं। ठहरो कोबी, जिसे रोक दे उसे रुकना पड़ता है। ये सारे फल मेरे हवाले करो। ये नहीं हो सकता, हम ये फल तमस देवता के लिए ले जा रहे हैं, ये हम तुम्हें नहीं दे सकते। कोबी ने भयानक अट्टहास लगाया। देवता हा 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 हा। फिर गरज कर बोला, भूल गए, जंगल का देवता मैं हूँ और तुम्हारी देवी है जेन, जिसे इस वक्त भूख लगी है। आ कोबी ऐसा मत करो। तो फिर शराफत से चलकर ये सारे फल अपनी देवी जेन के कदमों में डाल दो। हरगिज़ नहीं, अगर ऐसा हुआ तो अनर्थ हो जाएगा, बरसों से चली आ रही परंपरा टूट जाएगी। और अगर तुमने ऐसा ना किया तो बरसों से सलामत चली आ रही तुम्हारी खोपड़ियाँ टूट जाएंगी। फिंच। आ, आ, आ। क्रोधी व्यक्तियों के चेहरे पर हिंसा के भाव अपना स्थायी निवास बना लेते हैं, जैसे कि कोबी के चेहरे पर थे, और उसके विपरीत शांत व शीतलता से भरपूर भाव थे भेड़िया के चेहरे पर। बाबा, आज जंगल में एक अजीब बात देख रहा हूँ। कई जंगलवासियों को फलों व ढेरों अनाज के साथ कहीं जाते देखा। उनके चेहरों पर एक उत्सव का स्वभाव था कि लोग कहाँ जा रहे हैं बाबा? ओ, आज ज़रूर तमस दिवस होगा। इस दिन जंगलवासी तमस यानी अंधकार के देवता की आराधना करते हैं और उसे फल, मेवों और अनाज की भेंट चढ़ाते हैं। दक्षिण की ओर गुफाओं का जो जाल फैला है, इनका मानना है कि ये गुफाएं तमस देवता का निवास है। एक एक गुफा के अंदर बीसियों गुफाओं का जाल फैला है। भूल भुलैया की तरह फैली हैं गुफाएं। सैकड़ों वर्षों से केवल पुरुष जंगल जंगलवासी इन गुफाओं की पूजा करते चले आ रहे हैं। इस दिन गुफाओं पर सैकड़ों जंगल एक, जंगली एकत्रित होते हैं। हाथ उठाकर और तेज़ शोर मचाकर अपने सुखद भविष्य की प्रार्थना करते हैं। यह प्रार्थना इसलिए की जाती है ताकि तमस, जो मौत का प्रतीक है, उसका प्रभाव जंगल पर कभी ना आए। हो गुला तमस कुला, हो गुला तमस कुला, किली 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 किली। आधे घंटे के इस प्रार्थना उत्सव के पश्चात ये लोग अपने साथ लाई भेंटों को लेकर मुख पर्वत पर पहुंचते हैं। तमस मुख भेंट चढ़ी, तमस मुख भेंट चढ़ी, हुल्ली गुल्ली हुल्ली डुल्ली डुल्ली, और इन्हें इस विशाल तमस मुख में गिरा देते हैं। तमस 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 तमस।
कोई भी जंगलवासी इस परंपरा को तोड़ने की हिम्मत नहीं जुटा पाता, क्योंकि इसके साथ जुड़े हैं कई अंधविश्वास। जंगली कबीलों में यह मान्यता है कि संपूर्ण प्रकृति तमस देवता के नियंत्रण में है। अगर इस परंपरा को किसी ने तोड़ा तो तमस देवता प्रकृति का रुख उलट देंगे और तब जंगल की तबाही निश्चित है। लेकिन आज तक ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि आज तक ये परंपरा नहीं टूटी। मगर आज ऐसा होने जा रहा था। आज कोबी के हाथों टूटने वाली थी यह परंपरा। आ! इतना समझाने के बाद भी तुम्हें यह बात समझ में नहीं आई कि तुम्हारा देवता मैं हूँ। लगता है तुम्हें समझाने के लिए मुझे दूसरा रास्ता अपनाना पड़ेगा, और दूसरा रास्ता ये है। आ! खौफ से चीख पड़े जंगली। नहीं, ऐसा मत करो, ये देवता का अपमान है। कोई देवता होगा तो तुम्हें बचाने भी आएगा, क्योंकि वो तुमसे बरस भर भेंट लेता है, और मैं जानता हूँ कि वो भी तुम्हें मुझसे नहीं बचा पाएगा। उसमें भी कोबी से टकराने की हिम्मत ना होगी। धाड़ धाड़। कुछ जंगलियों के शस्त्र बाहर आ गए और कोबी की ओर तन गए। खत्म कर दो इसे। अच्छा ये बात। मदद, हे भेड़िया देवता। और फिर, उफ कोबी, तुम वहाँ क्या गड़बड़ कर रहे थे? कुछ नहीं, तुम्हारे लिए शाकाहारी खाने का इंतज़ाम कर रहा था। ये देखो, ये तरबूज मैं खुद तुम्हारे लिए लाया हूँ। अरे, बालों वाला तरबूज, ये बाल किसके हैं? उसके जो इस तरबूज को देने से मना कर रहा था। कह रहा था कि अपने देवता को भेंट देने जा रहा है कम्बका काच। उफ कोबी, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। देवता की भेंट को तुम्हें उससे नहीं छीनना चाहिए था। मैंने छीना कहाँ, बाद में उसने अपने आप दिया था। यो देखो, वो सब भी अपने आप अपनी भेंटें तुम्हें देने के लिए खुद चल कर आए। ओ नहीं, ये सब तो घायल हैं, ये तुमने ठीक नहीं किया कोबी। आशंकित जेन चीखती चली गई। जाओ, तुम सब जाओ, कोबी की हरकतों के लिए मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। जाने को पलटे ही थे जंगलवासी के आकाश गड़गड़ा उठा। जंगलवासियों के चेहरों पर आतंक की हल्दी पुत गई। समय पर भेंट न मिलने से तमस देवता रुष्ट हो गए। अब तबाही आएगी, प्रलय आएगी। ये सब कोबी के कारण हुआ, ये भी नहीं बचेगा। तमस देवता सब कुछ खत्म कर देंगे। पहले तू खत्म होगा जो इतना चीख चिल्ला रहा है। आ, छोड़ो, मैं कहती हूँ इसे छोड़ो कोबी। उसी पर गड़गड़ा कर नीचे गिरी बिजली। ओ नो, आ! जंगली में जंगलियों में भगदड़ मच गई। मौसम अचानक कैसे बदल गया, ये तो मैं नहीं जानती कोबी। रहम, रहम तमस देवता, रहम। मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि इसका कारण ये लोग तुम्हें मान रहे हैं। अपनी हरकतों से तुम बार बार जंगल को अपना दुश्मन क्यों बना लेते हो कोबी, क्यों? मैंने तो कुछ भी नहीं किया। अगर कोबी ने कुछ नहीं किया था तो फिर यह तबाही क्यों शुरू हो गई थी? आ, ई। पेड़ों की छत को चीर चीर कर बिजली गिर रही है। मुझे बिजलियों से डर लगता है कोबी, ये जगह सुरक्षित नहीं है। चलो यहाँ से कोबी, जल्दी करो। बड़ी डरपोक हो तुम जेन। ठीक उसी वक्त बिजली आकाश से गड़बड़ाई नीचे लपकी। निशाना निश्चित रूप से जेन थी। ओ गॉड! जेन का पूरा शरीर कांप गया, मगर इससे पहले कि बिजली जेन को छूकर उसे राख कर डालती। किसी भी बिजली में इतनी ताकत नहीं जो कोबी के रहते जेन को छू भी सके। ओ गॉड, उह!
कोबी के पलंकारी गदा से टकराकर वापस लौट गई बिजली। हा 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 हा। आगे खोलो जेन, देखो, कोबी से शिकस्त खाकर लौट गई है बिजली। पूरे जंगल में अफरा तफरी मची थी। बड़े बड़े पेड़ धराशायी हो रहे थे। आ, बचाओ! घबराओ नहीं, तुम्हें बचाने के लिए भेड़िया भी ज़िंदा है। जल्दी करो, इस वृक्ष के से दूर हो जाओ। भेड़िया भी उस वृक्ष को छोड़कर एक तरफ़ उछल गया। प्रकृति का ऐसा खौफनाक रूप पहली बार देख रहा हूँ। बाबा, ये सब क्या है? बिजली कोई, बिजली को इस तरह बार बार गिरते हुए कभी नहीं देखा। मैं भी ऐसा होते पहली बार देख रहा हूँ। बचिए बाबा। ओ नहीं। बाबा, आप कह रहे थे कि अगर आज के दिन जंगलवासियों की परंपरा टूट जाए तो तबाही आ जाती है। कहीं परंपरा टूट तो नहीं गई बाबा? जंगल की परंपराओं की हकीकत को चैलेंज करना मेरे वश में नहीं। ये सब क्या हो रहा है, ये कहना भी मुश्किल है। लेकिन मुझे ये ज़रूर पता है कि इस वक्त जंगल वासियों को मेरी और तुम्हारी मदद की सख्त ज़रूरत है। जंगल वासियों की जान की सुरक्षा के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दूँगा बाबा। भेड़िया को जेन की भी फ़िक्र थी। जेन भी जंगल में कहीं होगी, ऐसे में वो भी सुरक्षित नहीं है। भेड़िया जेन की सुरक्षा के लिए चिंतित था, जेन जंगल की सुरक्षा के लिए। मेरे दिमाग में एक तरकीब आ रही है को भी तमस देवता रहम। आकाश से गिरती बिजली को हम विध्वंसक होने से बचा सकते हैं। आओ मेरे साथ। वो कैसे? इन तारों को खींच खींच कर तोड़ डालो को भी जल्दी करो। तुम ये काम बहुत जल्दी कर सकते हो। मुझे पूरे जंगल से कोई मतलब नहीं। मुझे सिर्फ़ तुम्हारी फ़िक्र है। इसलिए अभी जो तुम कहती हो मैं करता हूँ। कोबी ने एक झटके से कटीली लोहे की तारों को उखाड़ डाला। उह। शाबाश कोबी, अब जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो। इस लंबी तार को इस कबीले के बीचों बीच उगे ऊँचे वृक्ष की सबसे ऊपरी डाल पर लपेट दो। ये काम तो मेरी पूछ फ़ौरन कर देगी। मैं जानती हूँ। इसके दूसरे सिरे पर, सिरे को मुझे ज़मीन में दबाना होगा। ये तुम क्या कर रही हो? इससे क्या होगा? इस पूरे कबीले की रक्षा के लिए मैंने उस पेड़ से लेकर ज़मीन तक एक तड़ित चालक बना दिया है। अब अगर इस कबीले या इसके आसपास के क्षेत्र में बिजली गिरेगी तो ये तड़ित चालक उसे अपनी ओर आकर्षित करके अपने अंदर समा लेगा। वो देखो बिजली गिरी <clears throat> और तड़ित चालक में समा गई। अब ये बिजली तड़ित चालक से होती हुई ज़मीन में समा जाएगी। शहर की बिल्डिंगों पर इस तरह के तड़ित चालक बिजली गिरने से बिल्डिंगों की सुरक्षा के लिए लगाए जाते हैं, पर यह बात तुम्हारी समझ से परे है। लेकिन वो दृश्य भेड़िया की समझ से परे नहीं था। ओ, ये कौन है? काला आबनूस सा, जिसके सिर्फ़ दांत और आँखें ही चमक रहे हैं। इसके हाथ में ये कैसा शस्त्र है, जिसने, जिससे इसने आकाश में चमकती बिजलियों को आकाश से खींचकर कड़ाक उस कबीले पर गिरा दिया है? यह ऐसा कैसे कर पा रहा है? जंगल में तबाही इसी ने तो इसी ने तो नहीं मचा रखी। थाड़! अगर ऐसा है तो अब बिजली इसी पर गिरेगी, भेड़िया के कहर की बिजली। थाड़ थम! बता, कौन है तू शैतान? क्यों कर रहा है ऐसा? जवाब में उसका हाथ ऊँचा उठा और फिर एक झटके से नीचे आया। उसी के साथ आकाश से उतरकर नीचे आई बिजली। ये सचमुच आकाश में चमकने वाली बिजली को नियंत्रित कर रहा है। इससे पहले कि ये कि ये बिजली मुझे जलाकर राख कर डाले, मुझे अपना स्थान छोड़ देना होगा। लेकिन ये मेरा पीछा और मेरा, मैं इसका पीछा मरते दम तक नहीं छोड़ेंगे। इसलिए केवल इसके प्रहारों से बचना ही नहीं होगा मुझे, बल्कि अपने वारों से इसे पस्त भी करना है। था इसकी ताकत इसके हाथ में थमे शस्त्र में। मुझे इसे ही इसके हाथ से छुड़ाना होगा। साय। और ये मुझे करना ही होगा। धाड़। जंगलवासी मुझे जंगल का जल्लाद कहते हैं क्योंकि जंगल के शत्रुओं को मैं मौत की सज़ा देता हूँ। भेड़िया के हाथों ही मरेगा तू आबनूस। धाड़। भेड़िया ने सही नाम दिया था अपने दुश्मन को। आबनूस ने भी अब दूसरे ही पल भेड़िया को ज़मीन सुखा दी। धमाक! इस बार इसने बिजली का प्रहार नहीं किया, यानी मेरा ये सोचना ठीक है कि इसके हाथ में थमा वो शस्त्र इसकी असली ताकत है, जिसे अब ये उठा लेना चाहता है, मगर मैं इसे ऐसा नहीं करने दूंगा। अपने पंजे भेड़िया के पंजों से छुड़ाने के लिए आबनूस ने पूरी ताकत लगा दी थी। पंजे छुड़ा लेने में वो कामयाब भी हुआ, लेकिन इस प्रयास में उसके हाथों पर चढ़े वो विचित्र दस्ताने भी उतरकर भेड़िया के हाथों में आ गए। अभी तो तेरे दस्ताने भेड़िया के हाथों में आए हैं, लेकिन अब हाथ टूट कर आएंगे। भेड़िया ने वो दस्ताने एक तरफ उछाल दिए। आबनूस का वो प्रलयंकारी शस्त्र उठाने के लिए झुक गया भेड़िया का हाथ, मगर आबनूस ने जो हरकत की थी उसे देखकर चौंक पड़ा था भेड़िया। उसका हाथ जहाँ का तहाँ रह गया था, सजग उठी थी उसकी छठी इंद्री। ये क्या, ये मुझ पर इस शस्त्र पर झपटने के बजाय उन दस्तानों पर क्यों झपट रहा है? मुझे उसे वो दस्ताने पहनने से रोकना होगा। साय तड़ाक! किसी नट की तरह कलाबाजियां खाता हुआ इस बार भेड़िया खुद उस खुद उसके निकट पहुंचा और मैं समझ गया कि तेरे इशारे पर उस शस्त्र पर उतरी बिजली तब तुझे भी राख कर सकती है। धाड़! जबकि तेरे हाथों पर रबड़ द्वारा निर्मित ये दस्ताने न चढ़े हों, इसलिए तू अपने शस्त्र पर झपटने के बजाय पहले दस्तानों पर झपटा। तूने ये भी सोचा होगा कि जैसे ही मैं तेरा शस्त्र उठाऊंगा और कोई बिजली तेरे शस्त्र पर उतरेगी तो वो मुझे जलाकर राख कर देगी, और ऐसा हो भी जाता अगर तू अपने दस्तानों पर झपटा ना होता तो। मगर अब मैं तुझे तेरे इसी शस्त्र से मारूंगा। भेड़िया ने शस्त्र उठाया ही था कि वो ये क्या, इस शस्त्र को ऊंचा उठाते ही बिजलियां इसकी नोक की ओर आकर्षित हो गईं। अगर मैंने दस्ताने न पहने होते तो ये मुझे जला देती। यानी कि अब मैं जहाँ चाहूँ अपने हाथ को केवल एक झटका देकर कहीं भी बिजली गिरा सकता हूँ, लेकिन मैं इसका प्रयोग केवल आबनूस को समाप्त करने में करूँगा। कहाँ गया आबनूस? ओह, भाग रहा है। भागता कहाँ है कायर, रुक जा, मौत से नहीं बचेगा आज तू। भेड़िया के देखते देखते आबनूस उस गुफा में जा पहुंच घुसा। भेड़िया पाताल तक भी तेरा पीछा नहीं छोड़ेगा। भेड़िया भी बिजलियों की भीषण चमक के साथ साथ उसके पीछे पीछे अंदर जा पहुंचा, लेकिन अंदर एक और रहस्य उसका इंतजार कर रहा था। अरे ये गुफा तो बंद है, आबनूस कहाँ गया? वो मेरे सामने इस गुफा में घुसा था, कहीं वो घात लगाकर मुझे हमला न कर दे। भूल से भी यह प्रलंकारी शस्त्र अब फिर से आबनूस के हाथ नहीं लगना चाहिए। अरे! अचानक वो शस्त्र भेड़िया के हाथ से छूट गया। शस्त्र के छूटते ही बिजलियों ने गुफा की दीवारें कपकपा दी। गुफा के बाहर आने में हुई क्षण भर की देरी भी भेड़िया को हमेशा के लिए उस गुफा की चट्टानों में कैद कर देती।
उधर, इधर आसमान एकाएक ही साफ होता चला गया। शायद बिजलियों का खतरा टल गया है। तो फिर मैं चला सरयू झरने पर, स्नान के बाद विश्राम करूंगा, फिर मिलेंगे। कोबी गए ही था कि जेन, भेड़िया तुम? मैं तुम्हारे लिए ही चिंतित था। तुम ठीक तो हो ना जेन? ओ भेड़िया, तुम तो घायल हो। हाँ, मामूली घाव है, लेकिन मुझे खुशी है कि मैंने आबनूस को ख़त्म कर दिया। जंगल में तूफान उसी ने मचा रखा था। ओ, हमें फूजो बाबा के पास जाना चाहिए। और जब जेन ने फूजो को सब कुछ बताया तो भेड़िया भड़क उठा। ओह, तो ये तबाही कोबी के कारण शुरू हुई। कोबी मुझे कहीं मिल जाए तो मैं शांत हो जाओ भेड़िया। लेकिन कोबी का इस तूफान से क्या संबंध? फूजो ने उसे गुफाओं के बारे में बताया, जिसे सुनकर जेन स्तब्ध खड़ी रह गई। नहीं, ये सब बकवास है, ऐसा नहीं हो सकता। ये सब मनगढ़ंत कहानियाँ हैं। किसी देवता को भेंट ना मिले तो वो तबाही कैसे मचा सकता है? और अगर वो ऐसा करता है तो फिर वो काहे का देवता? और किसी देवता को अपना शस्त्र उठाने के लिए दस्तानों की ज़रूरत नहीं पड़ती। मैं इस बात को कभी ना कभी सिद्ध कर दूंगी। जेन, रुको जेन, उसे जाने दो। वो आधुनिक समाज में पली बड़ी हुई लड़की है। जंगल की रीतियों और परंपराओं को समझने में उसे समय लगेगा। तुम घायल हो, चलो मैं तुम्हारे जख्मों पर मरहम लगा दूँ। ये जख्म हरे ही रहेंगे बाबा, क्योंकि जंगल दुश्मनों से भरा पड़ा है। कोई ना कोई दुश्मन टकराता ही रहेगा भेड़िया से। और सबसे बड़ा टकराव तो कोबी से, जिसे मैं ना तो दुश्मन कह सकता हूँ और ना दोस्त। कोबी को ना तो किसी ने अपनी दुश्मनी की, कोबी को ना तो किसी से अपनी दुश्मनी की परवाह थी ना दोस्तों की। वो मस्त था सरयू झरने की ठंडी बौछार के नीचे। आहा, सरयू झरने की यही विशेषता तो मुझे पसंद है कि नीचे आते आते इस झरने का पानी बौछार बनकर रह जाता है। झरने के पानी से तुम उन बेगुनाहों का खून नहीं धो सकते कोबी, जो आज तुम्हारे कारण बह गया। जेन, तुम तुम भी यहाँ आ गई? तो मैं ये बताने आई हूँ कि तुमने जो कुछ आज जंगलवासियों के साथ किया वो ठीक नहीं किया। आज तमस दिवस है। वो सब तमस देवता की भेंट लेकर तमस गुफाओं में जा रहे थे। तुमने उन्हें रोककर उनकी भक्ति भावनाओं का मजाक उड़ाया। हर जंगलवासी आज की तबाही का कारण तुम्हें मान रहा है। खुद फूजो का भी यही मानना है कि तुम्हें तमस देवता की बरसों से चली आ रही परंपरा को नहीं तोड़ना चाहिए था। मैं ऐसे अंधविश्वासों को नहीं मानती, लेकिन ये भी नहीं चाहती कि तुम्हारी किसी हरकत से अगर ऐसा कोई अंधविश्वास हकीकत में बदल जाए तो उसका कारण तुम्हें समझा जाए। तबाही के देवता आबनूस को खत्म करता भेड़िया घायल हो गया। उसका कारण भी भेड़िया तुम्हें मान रहा है। वो तुमसे सख्त नाराज़ है कोबी। नाराज़ है तो मैं क्या करूं? ओ कोबी, मैं तुमसे ये विनती करने आई हूँ कि तुम नम्र रहना सीखो, अपने क्रोध को फांसी दो, वहशियत छोड़ दो, इंसान को इंसान समझो, आदमी बनो। आदमी बनूं? हाँ, जेन को खुश देखना चाहते हो तो तुम्हें आदमी बनना ही पड़ेगा। ठीक है, मैं आदमी बनने जा रहा हूँ। कोबी ठहरो, रुको, कहाँ जा रहे हो? मगर कोबी नहीं रुका। एक तूफान की तरह वहाँ से गुजरता चला गया वह। तूफान ने जो कुछ जहाँ का तहाँ रोक दिया था वो सब वहीं से फिर से शुरू होने वाला था। हमें तमस देवता से क्षमा मांगनी होगी। हम देवता को दो गुनी भेंट देंगे। हाँ हाँ। और फिर तमस देवता क्षमा, क्षमा, क्षमा। अचानक ऊपर से लुढ़की हुई भारी चट्टान। ओ ये क्या, भारी चट्टान लुढ़क रही है, भागो, हट जाओ वरना चट्टान कुचल डालेगी। ये भी तमस देवता का कहर है। चट्टान जहाँ से लुढ़की थी वहाँ नजर आया कोबी। ये चट्टान मैंने लुढ़काई है।
तो मैं ये बताने के लिए कि जंगल में सिर्फ़ एक ही देवता है और वो है कोबी। कोबी सी दुश्मनी लेकर कोई ज़िंदा नहीं रह सकता। उफ, बचाओ! आ! तुम जिसे अपना देवता समझकर जिस, जिसकी पूजा करते आओ वो मेरे पाँव की धूल बराबर भी नहीं। और ये बात आज मैं तुम सबको समझाने आया हूँ। हे भेड़िया देवता, मदद! प्रकट हो गई कोबी के हाथ में वो प्रलंकाली, प्रलंकारी गदा, जिनका निशाना आज बनना था उन गुफाओं को। आ हा हा हा, ये देखो, आज इन गुफाओं को मटिया मेट कर दूँगा। थार आज देखूँगा तुम्हारे गुफा वाले तमस देवता की शक्ति को जो बिजलियाँ चमकाकर मेरी जेन को डराता है। भड़ाक! मेरी जेन इस बात से डर जाती है कि कहीं तुम्हारे देवता नाराज़ हो गए तो वो मुझे मार डालेंगे, या अगर मैंने तुम्हारे देवता को नाराज़ कर दिया तो तुम सारे जंगलवासी मेरे दुश्मन बन जाओगे। धाड़! वो बेवकूफ़ मेरी ताकत को समझती ही नहीं, कहती है कि मैं आदमी बनूं। थम! अब मैं आदमी क्यों बनूं? मैं कोबी हूं तो कोबी ही बनूँगा। आदमी बनकर किसी के सामने हाथ क्यों जोड़ूँगा? मैं आदमी क्यों बनूँगा जो गद्दार और धोखेबाज होते हैं? भेड़िया ने आदमी बनकर क्या हासिल कर लिया? पिट गया ना तमस देवता के हाथों। मैं आदमी बनूँगा तो क्या भेड़िया मुझे जैन को वुल्फानो ले जाने देगा? कभी भी नहीं ले जाने देगा। आदमी जानवर से ज़्यादा वहशी होता है, फिर मैं क्यों बनूँगा आदमी? रोको इसे, ये पागल हो गया है। क्यों बे, तू भी तो आदमी है, बता तूने आदमी बनकर कौन सा तीर मारा है? बता वरना गधा मारकर सिर तोड़ दूँगा। ठीक उसी पल कई फंदे कोबी के गले में आ पड़े। ओह, ये क्या? इससे पहले कि कोबी सावधान हो पाता उसके पाँव उन शिकंजों में जकड़ दिए गए जिनसे मदमस्त हाथियों को जकड़ा जाता है। क्लंच! लपेट दी गई जंजीरें। कोबी, हमने तुझे देवता को भेंट में देने का फैसला किया है। इस बार पहली भेंट के रूप में हम तुझे मुख पर्वत में फेंक देंगे। मारो मारो मारो! देवता को दी जाने के दी जाने के लिए कोबी के खून की सनी भेंट तैयार की जाने लगी। थड़ थड़। कोबी का भीषण क्रोध जाग उठा और जब ऐसा होता है तो हिल जाते हैं बड़े बड़े पर्वत भी। फिर उस भारी वृक्ष की क्या औकात थी। या! कोबी के उस अद्भुत शक्ति प्रदर्शन ने न सिर्फ़ उस वृक्ष की बल्कि उन जंगलियों की भी जड़ें हिला दी। स्क्रंच! तुम क्या समझे थे कि तुम कोबी को इन धागों से बाँध लोगे, कपड़े की तरह उसे पीट डालोगे, निचोड़ लोगे उसका लहू? कोबी को तुमने कच्चा पौधा समझ लिया है क्या, जो एक झटके में उसे उखाड़ फेंकोगे? कोबी क्या है ये वो अभी तुम्हें दिखाएगा। आनन फानन में ही तोड़ डाले कोबी ने अपने बंधन। अभी बताता हूँ तुम्हें कोबी से दुश्मनी का परिणाम। कोबी ने सामने निगाहें उठाई तो अरे कहाँ गए सबके सब? सबके सब भाग गए चूहे। हा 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 हा। हाथों में हाथी तो कैद रह जाता, पर कोबी उन शिकंजों में कहाँ रुकने वाला था। पर जंगल में सिर्फ़ चूहे ही नहीं होते, शेर चीते भी होते। उई, ये चट्टान किसने उछाल कर मारी? था।
एक और धमाक। कोबी बेटा, बहुत बेइंसाफी है तेरे साथ। अरे कौन है रे चूहा, हिम्मत हो तो सामने आकर लड़, फिर देख मेरा जलवा, तुझे भी ऐसे ही चूर कर दूंगा। कोबी को इस चैलेंज के जवाब में इस बार रेत के तूफान की तरह उड़कर कई चट्टानें कोबी से टकराई। धाड़ धाड़ धड़ाक धाड़। डरपोक चूहा सामने नहीं आ रहा। पलक झपकते बीसियों चट्टानें कोबी के शरीर के आसपास जमा हो गई। टनों वजनी चट्टानों के नीचे दबकर बन गई कोबी की कब्र। खाक। मरेगा जिसने भी मेरे साथ यह हरकत की है। टनों वजनी चट्टानों को कागज़ के लिफाफे की तरह फोड़कर कोबी बाहर निकल आया। निगाहें सामने गईं और सामने खड़ा था वो अद्भुत प्राणी जिसे ना तो मानव कहा जा सकता था ना पशु। कोबी का गुस्सा उसी पर उतरा। क्यों बे चट्टान सिंह, कहीं तो ही तो नहीं वो जिसने मेरी कब्र बना दी थी। कोबी ने पुनः गदा घुमानी चाहिए, लेकिन इस बार चट्टान सिंह भी तैयार था। उसने अपना हाथ हवा में घुमाया और इसी के साथ हवा का दाव गदा के आगे शक्तिशाली दीवार बनकर खड़ा हो गया। साय अरे ये क्या, इसने हाथ हिलाया और मेरी गदा बीच हवा में ही कैसे अटक गई? और ये क्या, खुद मेरे पाँव भी जमीन से उखड़ गए। अरे रे रे थम। चट्टान सिंह के हाथ का इशारा पाकर वह चट्टान उड़कर सीधी कोबी की तरफ आई, मगर ताड़ा। ओह, इसके हाथ में तो किसी भी वस्तु को उठाकर फेंकने की ताकत है। सचमुच उसका वह हाथ भीषण वायु दाब पैदा कर रहा था। पुनः हवा में उछला कोबी का शरीर और थम। आओ, शरीर के सारे विभाग हिला दिए कमबख्त ने। शायद इसने मुझे पहचाना नहीं। अबे मैं कोबी हूँ, कोबी। मुझे गुस्सा आ जाता है तो फिर सामने वाले की खैर नहीं होती, पर तू ऐसे नहीं समझेगा। जब तक तू समझेगा मैं तुझे अपनी पूंछ में लपेट कर खींच चुका हूँ। धाड़। क्यों बेटा चट्टान सिंह, चोट तो नहीं लगी? पर चोट तो दरअसल तुझे अब लगेगी बेटे, जब मैं तुझे गदा मार मार कर मार मार कर मार मार कर ठाक ठाक बैल के खूंटे की तरह ठाक जमीन में ठाक गाड़ दूंगा ठाक। अरे कहाँ गया? ओ भैया चट्टान सिंह, आवाज़ तो दे। नहीं देता तो मत दे, मेरे बाप का क्या जाता है। मैं चला, पर दोबारा कहीं नज़र मत आ जाइयो। याद रखियो मेरा नाम कोबी है। पूजो बाबा, भेड़िया हमारी मदद करें, पूरे जंगल की सुरक्षा का प्रश्न है। कोबी के कारण यह जंगल तबाह हो जाएगा। उसने तमस गुफाओं को तबाह कर डाला है, इसका परिणाम भयानक होगा। चेहरे पर बदहवासी लिए हुए जंगली वहां पहुंचा। अनर्थ अनर्थ अनर्थ। पूजो बाबा, अनर्थ हो गया। कोबी ने तमस देवता को खूंटे की तरह जमीन में ठोक डाला। वो देवता को चट्टान सिंह कह रहा था। उसने जो कुछ देखा था सब कह डाला। अनर्थ अनर्थ अनर्थ। ये तो कुछ कुछ वैसी चमत्कारी घटना है बाबा जैसी आबनूस के रूप में मेरे साथ घटी। उस जगह पर पहुंचकर पता लग जाएगा। तुम लोग वापस जाओ, हम कोबी को रोकेंगे। चलो हमें वहाँ ले चलो जल्दी। यहाँ कोबी ने देवता को यहाँ गाड़ा था। ओह, भेड़िया ने कई फुट तक वह जगह खोद डाली। यहाँ तो कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ बड़ी बड़ी चट्टानें उछली हैं, कुछ चकनाचूर भी हुई हैं। यानी ये तो तय है कि कोबी के साथ यहाँ किसी की जंग तो अवश्य हुई है, और यह घटना सचमुच साधारण नहीं। आखिर विचित्र शक्तियों वाले आबनूस और चट्टान सिंह कहाँ से आए?
तो तमस देवता की कहानी पर मुझे यकीन नहीं। ऐसा तुम इसलिए कह कह रही हो क्योंकि ऐसा मानकर दरअसल तुम कोबी को अपराधी से दोने दे, होने देना देना नहीं चाहती। लेकिन अगर तुम भेड़िया व कोबी के अस्तित्व को मानती हो तो तुम्हें इन कहानियों को भी झुटलाना नहीं चाहिए, जो जंगल में कभी भी कहीं भी अचानक सिर उठा देती हैं। भेड़िया और कोबी भी इन कहानियों का एक जीवित हिस्सा है, जेन। अगर तुम इन कहानियों को नहीं मानती तो कोबी और भेड़िया को ही मानना छोड़ दो। उफ, ये क्या, ये अचानक ज़मीन नर्म कैसे हो गई? दूसरे ही क्षण सबकी समझ में आ गया कि हम दलदल में धंस रहे हैं भेड़िया, हमारे आसपास की ज़मीन दलदली हो गई है। ओह, ठोस ज़मीन दलदली कैसे हो गई? मुझे लग रहा है कि वैसी ही कोई तीसरी शक्ति हमारे आसपास ही है, जैसे दो से मैं और को भी टकरा चुके हैं। अब क्या होगा भेड़िया? आह भेड़िया, ये ज़मीन में निकलती चली जा रही है। देख रहा हूँ जेन, देख रहा हूँ कि ये दलदल हमारे पाँव को बुरी तरह से जकड़ चुकी है। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये सारा क्षेत्र दलदल में नहीं बदला। केवल हमारे आसपास का कुछ ही क्षेत्र दलदल में परिवर्तित हुआ है, अन्यथा आसपास के वृक्ष इत्यादि भी दलदल में समा गए होते। ऐसे में अगर मैं मदद बुलाऊँगा तो मदद आ सकती है। प्रियाओ! जंगल में फूजों के हज़ारों मददगारों में से एक मददगार तक फूजों की ध्वनि पहुँच चुकी थी। प्रियाओ! और ये मददगार था गजेश। संकट में पड़े फूजों की पुकार पर दौड़ पड़ा गजेश। प्रियाओ! उसका साथ देने के लिए उसके साथियों की भीड़ भी बढ़ने लगी थी, जबकि उन चित्कारों के स्वर सुनते फूजों के चेहरे पर विशेष चमक दिखाई पड़ने लगी। भेड़िया, मैं अपनी पुकार जहाँ पहुँचाना चाहता था वहाँ पहुँच गई है, लेकिन जब तक मदद पहुँच नहीं जाती तब तक खुद को गिरने से बचा कर रखो। मैं ऐसा नहीं कर पा रहा हूँ। मैं गिरा, आ छप, संभलो। संभल ना सका वो जंगली। दलदल इसी तरह हम सबको निकल जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा। वो देखो, गजेश मदद लेकर आ रहा है, लेकिन मदद अभी दूर थी और निश्चित भी नहीं था कि मदद उन तक पहुँच पाएगी या नहीं। गजेश का एक कदम भी और आगे बढ़ना उसे समूचा ज़मीन में दफन कर सकता था। फूजो ने महसूस कर लिया उस खतरे को। उसी की भाषा में चीख पड़ा वह, रुक जा गजेश, आगे दलदल है, अपने साथियों के साथ लेकर लौट जा। गजेश ना माना, एक कदम और आगे बढ़ा दिया उसने, जिसके परिणाम की उसे ज़रा भी फिक्र ना थी। नहीं गजेश, ऐसी बेवकूफ़ी मत कर, कदम वापस खींच ले, आगे दलदल है, लौट जा। फच। फूजो को उसके साथी हाथियों का आदेश देना ही पड़ा और तब उसके साथियों ने गजेश को आगे न बढ़ने दिया। मदद आंखों के सामने दम तोड़ गई तो जेन विचलित हो उठी। भेड़िया, इस दलदल से निकलने का अब कोई उपाय समझ में नहीं आ रहा। उफ, लगता है हमारी सारी कोशिशें इस दलदल में फंस कर रह गई हैं। आज मैं भी अपने आप को लाचार पा रही हूँ, पा रहा हूँ जेन। माफ़ करना, मैं तुम्हें भी नहीं बचा पा रहा। निराश मत हो भेड़िया। कहते हैं कि जब सभी रास्ते बंद हो जाएं तो एक रास्ते को हमेशा याद रखना चाहिए, और वो रास्ता है भगवान, जो मदद के कई रास्ते खोल सकता है। और निगाहें जैसे वहीं के वहीं जाम हो गई। ओह, रास्ता खुल गया भेड़िया। बाबा, रास्ता खुल गया। वो देखो, ऊपर उस वृक्ष, ऊंचे वृक्ष पर कौन सो रहा है? ओ, ये तो कोबी है। कोबी को देखकर जैसे जेन में नई ज़िंदगी का संचार हुआ। अपनी पूरी शक्ति लगाकर चीख पड़ी वो, कोबी! मगर जेन की आवाज़ कोबी तक पहुँचने से बहुत पहले ही दम तोड़ गई। कोबी! फूजो भी जानता था कि इस वक्त कोबी भी, कोबी ही उन्हें उस मुसीबत से बचा सकता है। भेड़िया, जैन की आवाज़ कोबी तक नहीं पहुँच पा रही है। तुम्हारी आवाज़ कोबी तक पहुँच सकती है। मैं उसे जगाने की कोशिश करता हूँ। कोबी! कोबी के कानों पर जू तक न रेंगी थी। उफ, कुंभकर्णी नींद सोया पड़ा है कोबी। शायद उसकी नींद तभी खुलेगी जब हम दलदल में समा जाएँगे। एक तरीका और मेरी समझ में आ रहा है बाबा, जल्दी बताओ। आप उन हाथियों को आदेश दें कि वो दलदल से बचकर उस वृक्ष तक पहुँचे और ओह, मैं समझ गया। फूजा ने हाथियों का अविलंब संदेश दिया। हाथियों ने उस वृक्ष को टक्करों से हिला दिया। था था को डोलते वृक्ष से कोबी नारियल की तरह नीचे आ टपका। आ, उई! हाथियों की उस हरकत से कुपित हो उठा कोबी। तुम्हारी ये मजाक, अभी मज़ा चखाता हूँ तुम्हें। कोबी, उन्हें कुछ मत कहो। इधर देखो। अरे जैन, तुम वहाँ गर्दन तक ज़मीन में धंसकर कौन सा व्यायाम कर रही हो? ओहो, भेड़ियों भेड़िया और बुड्ढा ठुड्डा फूजो भी हैं। कोबी, बेवकूफ़, हम दलदल में धंस रहे हैं, हमें बचाओ, अपनी पूंछ हमारी तरफ़ बढ़ाओ। मैं सिर्फ़ तुम्हें बचाऊँगा, सिर्फ़ तुम मेरी पूंछ पकड़ना। पूंछ जेन भेड़िया वो फूजो बाबा की तरफ़ बढ़नी शुरू हो गई। ठीक उसी वक्त इधर कोबी के सामने। तू कौन है भाई? तेरा शरीर देखकर लगता है कि तू भी दलदल में से ही निकल कर आया है। पर मुझे ऐसे घूर क्यों रहा है बे दलदले? खाएगा क्या? तभी कोबी को भी महसूस हो गया कि उसके पाँव भी ज़मीन में धंसना शुरू हो गए। वो ये क्या, मेरे पाँव भी दलदल में धंसने लगे। कोबी समझ पाया या नहीं, मगर भेड़िया समझ चुका था कि मुझे इसी की तलाश थी तो खुद ही सामने आ गया, क्योंकि इसके आस, इसके पास ज़मीन को दलदल में बदल देने की शक्ति है। अरे, पूंछ पकड़कर यह भी बाहर आ गया। मैं तो सिर्फ़ जेन को पूंछ पकड़ने को कहा था। अगर ये उन्हीं शैतानों में से एक है तो इसके पास कोई यंत्र ज़रूर होगा, जिसकी शक्ति से ये दलदल पैदा कर पा रहा है। ठीक वैसा यंत्र जैसा कि आबनूस के हाथ में थमा था और चट्टान सिंह की कलाई में शायद कड़े के रूप में था। उन, उस जंगलों, जंगली के मुताबिक उसी हाथ को हिलाकर वो वायुदाब पैदा कर रहा था। कोबी के पाँव, कोबी के पाँव के नीचे दलदल भी इसी, इसने हाथ डालकर पैदा की थी। इसका मतलब वो यंत्र इसकी जंगली, इसी उंगली में पड़ी मुद्रिका होनी चाहिए, जो मैं इसका हाथ तोड़कर कड़ाक इसकी उंगली से निकाल लूँगा और इसे इसकी पहुँच से इतनी दूर उछाल दूँगा कि ये दोबारा इस अंगूठी को नहीं ढूंढ पाएगा। अब इसकी शक्ति एक साधारण मानव जितनी रह गई है, जिससे निपटना मेरे लिए मुश्किल नहीं होगा। दलदले का शरीर तेज़ी के साथ दलदल का ही हिस्सा बनता चला गया। इसका अंजाम यही होना था। कोबी पूछ के सहारे एक वृक्ष पर लटक कर दलदल से बाहर आ चुका था। भेड़िया, दलदला मेरा शिकार है, उसे मैं मारूँगा।
वापस तो ज़मीन में बदलती चली गई सभी दलदलें। गुर्राता हुआ कोबी भेड़िया के सामने पहुँच खड़ा था। भेड़िया, एक तो तू बिना मुझसे पूछे मेरी पूंछ पकड़कर दलदल से बाहर आ गया, ऊपर से तूने मेरे शिकार को दलदले को भी मार डाला, जिसके कारण थाड़ मेरी पत्नी जैन की जान खतरे में पड़ गई थी। इससे पहले कि लड़ाई उग्र हो जाती। कोबी रुक जाओ, व्यर्थ में हंगामा खड़ा मत करो। भेड़िया ने तो तुम्हारी पूंछ पकड़कर बाहर आने से मना कर दिया था। ये मेरी जिद थी कि पहले भेड़िया बाहर निकलेगा। अगर आज इसके कारण हम सबकी जान न बची होती जैन, तो मैं इसे इसके घूंसे का जवाब जरूर देता। अबे जा जा, तेरा घूसा उधार रहा, कभी दोबारा सामने पड़ूंगा तो हिम्मत हो तो चुका लियो। ओ बाबा, काश मैं दलदल में ही समा गई होती तो हमेशा के लिए इनकी दुश्मनी देखने से बच जाती। ना जाने कब मिटेगी इनकी दुश्मनी। अब इनकी दुश्मनी नहीं, ये खुद मिट जाएंगे। एक ज़बरदस्त चीख आगे बढ़ते भेड़िया के कानों में पड़ी। भेड़िया आ! और एक ज़बरदस्त चीख आगे बढ़ते कोबी के कानों में भी पिघले शीशे की तरह घुसती चली गई। कोबी आ! दोनों लगभग एक ही समय में भागते हुए वहां पहुंचे तो फूजो बाबा, क्या हुआ आपको? जेन क्यों चीखी थी? कहाँ है जेन? आ! जेन कहाँ है? मैंने उसकी चीख सुनी है। तुम्हारे यहाँ से जाते ही जलूक नामक पानी की बनी एक विचित्र आकृति यहाँ आई। हाँ, अब वो दोनों खुद मिट जाएंगे क्योंकि उनके कारण हमारे तीन जाबाज सैनिक मारे गए। मेरा नाम जलूक ने मुझे दूर उछाल दिया। मेरा नाम जलूक है और मैं इस लड़की को लेने आया हूँ क्योंकि मैं जान गया हूँ यह भेड़िया और कोबे कोबिए की गोभी की हमदर्द है। उफ। जेन को अपने दायरे में समेटकर जलूक उसे बाहर ले गया। बाबा मुझे बचाइए बाबा आ! अगर भेड़िया और कोबी इस लड़की को जीवित बचाना चाहते हैं तो उन्हें तमस देवता की गुफा में आना होगा। मैं स्तब्ध रह गया था। कोई और रास्ता न देखकर जेन ने मदद के लिए तुम्हें भी पुकारा। भेड़िया आ! कोबी! भड़क उठा कोबी। उस वक्त रुक गया था, पर अब तमस देवता की गुफाओं को रेत के कणों में बदल डालूंगा। हे भेड़िया देवता मदद! आज के बाद जंगल में कोई तमस देवता का नाम नहीं लेगा। इसे रोको भेड़िया, सारी गड़बड़ इसी की वजह से शुरू हुई है। अगर ये तमस देवता की सैकड़ों वर्षों से चली आ रही परंपरा को न तोड़ता तो ये मुसीबत पैदा ही ना होती। अब भी ये तबाही के मूड में गया है। इसका ये आक्रामक रुख जेन की जान पर खतरा बनकर मंडरा उठेगा। क्रोध में आकर वो लोग जेन को खत्म कर देंगे। ऐसा नहीं होगा बाबा, तमस देवता को भेड़िया वो को भी चाहिए। जेन की जान की कीमत के बदले उन्हें दोनों मिलेंगे। वहशियत सवार थी कोबी पर। रेत बना डालूंगा, उन जालिमों की हड्डियां तोड़ डालूंगा। मेरी जेन को उठाने की भयानक सजा दूंगा मैं उन्हें। चड़ाक प्रलय मचा दूंगा। थाड़। भेड़िया तू तूने रोका मेरा रास्ता? यह पता होने के बावजूद भी रोका कि जैन की जान खतरे में है? हाँ, यह पता होने के बावजूद भी मैंने तेरा रास्ता इसलिए रोका क्योंकि तू फैसले दिमाग से नहीं लेता। अगर दिमाग से लेता तो तुझे यह पता चल जाता कि अगर तूने गुफाओं को नष्ट किया तो जैन तब भी नहीं बचेगी। जैन बचेगी हम दोनों के आत्मसमर्पण से। तुझे मेरे साथ तमस गुफा में चलना होगा। चल उठ, खड़ा हो जा, चल मेरे साथ, वरना तुझे यहीं काट डालूंगा, पर तबाही नहीं मचाने दूंगा। ओहो, धमकी चाहे कैसी भी हो, पर कोबी का दिमाग खराब करने के लिए काफ़ी होती है। जेन को मैं तमस देवता के आगे हाथ जोड़कर नहीं लाऊँगा, उसे मैं फोड़ कर उससे छीन कर लाऊँगा। और तू मुझे आत्मसमर्पण के लिए कह रहा है, अबे मैं तेरे साथ नहीं जाऊँगा, अकेला जाऊँगा और जेन को लाकर दिखाऊँगा। तो फिर तुझे मेरी लाश पर से गुजरना होगा। टंग! तो मैं कौन सा डरता हूँ, गुजर जाऊँगा। फिर एक भीषण जंग शुरू हो चुकी थी। जेन की खातिर आज मेरे रास्ते से हट जा बेवकूफ़। जेन की खातिर ही तो आज मैं तेरा रास्ता रोक रहा हूँ। जबकि उसी समय आप आप कौन हैं? मैं कहाँ पर हूँ? तुम तमस के दरबार में हो। तुम्हें मेरा सेवक जलूक मेरे आदेश पर यहाँ लाया है। निर्भीक खड़ी थी जेन। पर क्यों? क्योंकि मेरे तीन रक्षक सैनिक भेड़िया और कोबी से परास्त होकर अपनी अपार शक्तियाँ खो बैठे। अब उन्हें शक्तियाँ वापस प्राप्त करने के लिए बहुत मेहनत करनी होगी। उन्हें यहाँ बुलाने का तुमसे बढ़िया रास्ता दूसरा नहीं हो सकता था। इसलिए मैंने जलूक को भेजकर तुम्हें उठवा लिया। ले, लेकिन ऐसे काम देवता नहीं करते। और मैंने तो सुना है कि तमस गुफाओं में तमस देवता का वास है। जंगलवासी हमें देवता मानते हैं। तुम उनकी पुकार सुनते हो। हम उनकी पुकार सुनते हैं। हमारे पास प्रकृति को नियंत्रित करने की शक्तियाँ हैं। हम अकाल सूखे में उनकी प्रार्थना पर वर्ष वर्षा करवाते हैं। बाढ़ बाढ़ जैसी विभीषिकाओं से उन्हें बचाते हैं। तूफानों का रुख मोड़ देते हैं और बदले में उनसे अनाज, फल, वस्त्र व अन्य खाद्य वस्तुएँ लेते हैं तो क्या बुरा करते हैं? तमस दिवस पर हमें ये सामग्री इतनी बड़ी मात्रा में प्राप्त हो जाती है कि हमें वर्ष भर तक फिर उनकी ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन इस बार ये परंपरा टूटी तो हमें जंगलवासियों को भयभीत करने पर विवश होना पड़ा। लेकिन कोबी और भेड़िया के कारण हमें बहुत नुकसान भी उठाना पड़ा। हमारी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं, हम तुम्हें छोड़ देंगे। हम केवल उन्हें मौत की सज़ा देना चाहते हैं उनके आत्मसमर्पण के बाद। अगर आप सज़ा ही देना चाहते हो तो सिर्फ कोबी को दें, क्योंकि इस सारे फसाद की जड़ कोबी ही है। क्या मतलब? हाँ, इस सारे फसाद की जड़ कोबी है। उसकी पशु प्रवृत्ति है, उसका वो प्रेम है जो वो मुझसे करता है। मेरी भूख मिटाने के लिए उसने जंगलवासियों से आपकी भेंट छीनी। लेकिन उसे कोई भी सज़ा देने से पहले मेरे इस प्रश्न का उत्तर भी दें कि अगर एक अबोध बालक अपने किसी सखा के लिए किसी से कोई वस्तु छीन लेता है तो क्या उसे मृत्युदंड दिया जाना चाहिए? नहीं। तो फिर कोबी को भी मौत की सज़ा देना न्याय व तर्क संगत नहीं, क्योंकि वो भी एक अबोध बालक की तरह पशु बुद्धि या बुद्धिहीन व्यक्ति अबोध बालक की तरह ही होता है। जेन भेड़िया और कोबी के बारे में सब कुछ बताती चली गई। फिर आपका कसूरवार कोबी नहीं, उसकी हिंसक प्रवृत्ति है। आप सजा ही देना चाहते हैं तो उसे दीजिए। आप तो प्रकृति को नियंत्रित कर सकते हैं, तो फिर कर दीजिए कोबी की प्रवृत्ति में परिवर्तन। क्यों लेना चाहते हो उसकी जान? बना दीजिए उसे अहिंसक, शांत, सौम्य। अगर वो शांत रहेगा तो जंगल में चारों ओर शांति रहेगी, कभी कोई परंपरा नहीं टूटेगी। लड़की, तुमने हमारी सोचों को नई दिशा दी है। हमें तो अपने दुश्मन को मिटाना है। अगर हम तुम्हारे बताए मार्ग पर चलते हैं तो अभी हमारा शत्रु खत्म हो जाएगा। हमें तुम्हारा सुझाव पसंद आया। फोबोस और मोबोस नामक ग्रहों की शक्ति के फलस्वरूप कोबी का जन्म हुआ था। खुशनसीब हो तुम, क्योंकि आज ही वो रात है जबकि ब्रह्मांड में स्थित नवग्रहों में से आठ ग्रह एक सीध में है। इन ग्रहों के एक पंक्ति में आने से मैं इनकी अद्भुत शक्ति को एक साथ खींचकर फक कोबी में प्रविष्ट करा सकता हूँ। यह शक्ति कोबी के हिंसक प्रवृत्ति पर भारी पड़ेगी।
ये शक्ति कोबी की हिंसकता को ऐसे घोल देगी जैसे जल में चुटकी भर नमक घुल जाता है। अब कोबी को कभी गुस्सा नहीं आएगा। हा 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 हा। अरे, ये मेरे हाथ में क्या है? ये तो भेड़िया देवता की गदा है। चल गायब हो जा। और भाई भेड़िया, ये कुल्हाड़ी क्यों उठा रखी है? ओ समझा, लकड़ी काटने आया। मुझे दे कुल्हाड़ी, मैं काट दूंगा। अरे घूर क्यों रहा है, देता क्यों नहीं कुल्हाड़ी? शर्मा क्यों रहा है, दे दे यार। उसे कुल्हाड़ी दे दो भेड़िया। जेन, हाँ उसे कुल्हाड़ी दे दो, अब ये कोई गलत हरकत नहीं करेगा। कोबी, ये जंगल किसका है? भेड़िया का? हाँ भेड़िया, ये जंगल तुम्हारा ही है। मैं तो सिर्फ मेहमान हूँ, कुछ दिन यहाँ घूमूंगा, रहूँगा, फिरूंगा, चला जाऊँगा। अब कोबी तुमसे कभी नहीं करेगा दो दो हाथ। सत्य हो गया मेरा सपना समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं कोबी और भेड़िया के अगले कॉमिक विशेषांक मारा मारी में। तब तक के लिए धन्यवाद।